नमस्कार, आप देखना स्टार्ट कर चुके हैं Ayurvedic upchar. क्या आप भी फेंक देते हैं अनानास के छिलके? तो इसके फायदे को सुन करके चौंक जाएंगे आप। अक्सर लोग अनानास के छिलकों को बेकार समझ करके फेंक देते हैं, लेकिन कुछ ऐसे फल हैं जिसके बीज, गुदा, छिलका उसके फल के तरह ही पौष्टिकता से भरपूर होते हैं। वैसे तो अनानास को हाई कैलोरी फूड माना जाता है, लेकिन उसमें पौष्टिकता भरपूर मात्रा में पाई जाती है। हाई कैलोरी फूड होने के कारण इसको थोड़ी थोड़ी मात्रा में खाना फ़ायदेमंद रहता है। ये तो सत्यता है कि कम कम मात्रा में ही खाना चाहिए, पर इसके क्या क्या फ़ायदे हैं आइए जान लेते हैं और क्यों इसको छिलके सहित खाने की हम सलाह दे रहे हैं, कैसे उसका सेवन करेंगे ये भी समझेंगे। सबसे पहले तो ये डाइजेस्टिव सिस्टम को बेहतर बनाता है। अनानास के छिलके इस रसीले फल के गुदे की तुलना में बहुत सख्त होते हैं और स्वाद में भी थोड़ा कड़वा होता है, लेकिन ये Fiver के अच्छे स्रोतों में से एक हैं जो कि डाइजेस्टिव सिस्टम को बेहतर बनाने में बहुत मदद करता है। ब्रोमालाइन नाम का एक एंजाइम इसके छिलके में होता है जो कि रक्त का थक्का बनाने में भी मदद करता है। तो देखा होगा आपने, किसी किसी का अगर स्किन कहीं से कट जाए, किसी के स्किन में चोट लगे और ब्लड निकलने लगे तो जल्दी रुकता नहीं है ब्लड, तो उनके लिए ये बहुत अच्छी औषधि के रूप में कार्य करता है क्योंकि ब्लड में थक्का बनाने में मदद करता है। इसके अलावा हाई कैलोरी होती है इसमें। अक्सर लोग अनानास के छिलकों को फेंक देते हैं, ये आप भी जानते हैं, लेकिन कुछ ऐसे फल हैं जिसके बीज, गुदा, छिलका हमने आपको बताया फल की तरह ही पौष्टिकता से भरपूर होते हैं। अनानास को हाई कैलोरी फूड कहा जाता है, लेकिन इसको छिलके के सहित थोड़ी मात्रा में खाएंगे तो आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा। क्यों? क्योंकि ये Fiver से भरपूर है। अनानास के छिलके इस रसीले फल के गुदे के तुलना में बहुत सख्त होते हैं और थोड़ा कड़वा होता है, इसीलिए इसका सेवन जब आप करेंगे तो कड़वा होने की वजह से नहीं, बल्कि जो सख्त होता है तो इसमें Fiver पाया जाता है, इसलिए ये डाइजेस्टिव सिस्टम को बेहतर बनाता है। इसका सेवन कीजिए। तो सवाल ये आता है कि कैसे सेवन करें। तो इसके छिलके को थोड़ी सी मात्रा में आप फलों के साथ खा सकते हैं, या आप इसके छिलकों को पतला करके काट लीजिए और चबा करके खाइए। इस फल के जूस के साथ भी इसका सेवन कर सकते हैं आप, बहुत ही बेहतर है। हमारे स्वास्थ्य की दृष्टि से देखें तो कमाल की औषधि है, इसका प्रयोग जरूर करना चाहिए। ये आज की वीडियो रही। ऐसी ही नई वीडियोज के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, ताकि नई वीडियो जब भी हम लाएं नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। लाइक कीजिए, वीडियो पसंद आया तो शेयर कीजिए व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, ताकि सभी को वीडियो मिल सके। फिलहाल विदा लेते हैं आज की इस वीडियो से। जुड़ेंगे नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक आप सभी खुश रहें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।